ख्यात चलनेश चित्र आटा उद्धेमिगोड आधांता सुनिल शट्टी और नमजत यदरे बंडी मातोड़ना बालस्टो एननत अन्त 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 अरवन जेवन अन्त अरो अलिवड डेल मारता यदरे बंडी नोड़ना सुनिल शट्टी जी आप 25 एर से हलोट में कैसा रग अर आज बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि बच्पन से मैं बैलगां हमेशा आता था जब भी मैंगलोर जाता था तो बैलगां होके जाता था और बच्पन की यादे बहुत कनेक्टेड है कि शाम को हमेशा यह रहते थे और इसे हम लोग ऐर कंडिशन सिटी बुला दे और रामदेव टेल में हमेशा रहते थे तो बहुत सारी यादे हैं और आज उनी यादों को I think GM ने फ्रेश कर दिया मुझे जैन भाई हम लोग गोवा से ड्राइव करके आए तो अच्छा लगा और बच्पन की काफी यादे आई तो good to see the बच्पना रिफ्रेश हो गया बलवान से लेकर करनड़ा का पहलवान तक आपका सपर कैसा रहा है बहुत अच्छा रहा है और बहुत सारा प्यार और रिस्पेक्ट मिला I think 26-27 साल के बाद भी अगर और चार साल के बाद फिल्मों में आ रहा हूं लेकिन जो रिस्पेक्ट मिल रहा है जो लोगों का प्यार है I think वो बरकरार है which is fantastic और इसलिए हमेशा कहता हूं कि मैं अपने आपको लखी मानता हूं कि यूनों वो प्यार और वो फॉलोइंग अभी तक है अब बेसिकली करनाडा कैसा है और सुधीप यहनी कि आपका करनाडा का फिल्म एक्टर जो सुधीप आपसे मिले थे और पहलवान के लिए आपको मेजर रूल करने के लिए अभी पहलवान की बात है जब पहलवान की रिलीज पे बात करेंगे अब यह कृष्णा और सुधीप जो है वो फिलाल शूटिंग चालू है अब खतम होगी तो डिसकस करेंगे आज ही अनॉंस भी किये कि समर रिलीज होगी तो लुकिंग फॉवर्वर्ड पर दे रिलीज फिल्म सर मुंबई हिरोस के बार में क्या बोलेंगे सार बोथ क्रिकेट फैंस आपके लिए वेट करेंगे देगे हम लोग क्रिकेट के लिए नहीं खेलते हैं हम लोग एक कॉस के लिए खेलते हैं 100 चिल्रेन, 100 सरजिरीज पर 100 यंग हार्ट्स चैरिटी से जुड़ा हुआ है और एक स्पोर्ट के तरह खेलते हैं चैरिटी के लिए खेलते हैं दोस्ती बढ़ाने के लिए खेलते हैं I think Celebrity Cricket League है एक ऐसा लीग है जहां आठ से दस स्टेट्स के प्लेयर्स, एक्टर्स एक साथ आते हैं सपोर्ट काउस विच इस फैंटास्टिक और हर चीज के पीछे जब एक काउस होता तो वह बहुत ही खूबसूरत होता सुनिल शिटी छोड़के यहनि के सोशल वर्क में बहुत आजकल दे रहा है और ज्यादा सा हैंने कि हैल्थ के बजर में आप जो दे रहे हैं उसके बढ़ मैं हमेशा है कॉंचिस रहा हूं क्यूंकि स्पोर्ट्समान रहूं और हैल्थ और मेरी फुजिक और मेरे अक्षिन ने मुझे वह मुकाम दिया है यह एक्षिन स्टार का तो हमेशा है से जुड़ा रहोंगा, CSR मेरा एक जिंदगी का एक हिस्सा है, Save the Children India, जो ओगनाइजेशन है, उसे हम सपोर्ट करते हैं, और इसी एग जी-म ब्रेंड को भी मैं अपना करके इसलिए मानता हूं, क्योंकि वो भी हमारे NGO को बहुत सपोर्ट करते हैं, तो मेरा मानना है, जब हम जिंदगी में कुछ अचीव करते हैं, तो उसे वापिस देना भी बहुत ज़रूरी है, और हमारा फोकस है education and children, और वो हमेशा रहेगा, इसलिए single focus के साथ चलता हूं, मुझे जब 10 लोग बोलते हैं, कि ये करो, वो करो, मैं हमेशा कहता हूं कि मैं वो करूंगा, जहां मुझे result दिखाई दे, और through Save the Children, मुझे result दिखाई देता हैं, and I will always support Save the Children. GM के brand ambassador, अब इसके बर में क्या बोलाँ जाए? यही मैं हमेशा कहता हूं कि GM is, GM is family for me now, और undoubtedly India is number one brand है, मैं fastest growing भी नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा number one brand, क्यूंकि innovation, innovation, absolute, innovation की बात करे, तो it's GM, giving back to society की बात करे, it is GM, whether it is the Jain society, or whether it is Save the Children, GM contributes a hell of a lot for children and education, तो मेरा मानना है की, you know, Jain बाय रमेजी राजेश एं राजेश, all of them, the entire team, is doing a fantastic job. तो करनाडा के आपके चाहव के बार में, तो कुछ करनाडा में बोलेगे? करनाडा में हमें सौलपा सौलपा बारता थे, I am from South Karnatak, तो हमेशा मुझे तुलू सिखाया गया तो तुलुनाद दकलेग करनाटक दकलेग प्रीति उपड़ बगका नमा नमा स्टेट दा नमा कल्चर दा नमा केपल प्रावड उपड अमा प्रावड का करनाड़ी का you know someone from Karnatak because I believe here in this state is where maximum respect is given to women maximum respect is given to education and children's growth which is fantastic बेलगाम आने के बाद आपका बहुत सारे रेने की जो रिफ्रेश हुआ अभी कैसा लगता है अभी कैसा लगता है आपका बार-बार बेलगाम आने के लिए बार-बेलगाम आने के लिए अफकोर्स अभी हमारे अपना इस्टैबलिश्मेंट भी है तो जरूर आएंगे लेकिन बेलगाम का प्रोग्रेस देखके भी मैं बहुत खोश होता हमेशा अज़ अज़ इस सिटी बहुत ग्रो हुआ है लास्ट येर आया था मैं करनाटक प्रेमेर लीग के लिए तो बेलगाम से होके हुबली गया था तो खूबसूरत बहुत खूबसूरत लास्ट कोशन ये अपका लपकमिंग इवेंट जो हैने वाले आपकमिंग काफी फिल्में आरे तो आई तिंग जैसे जैसे रिलीज होगी बात करेंगे क्योंकि आज जमाना ऐसा है कि जब वक्त आने पर अगर बात करें तो अच्छा है ने तो न्यूस टेल हो जाता है तो न्यूस को फ्रेश रखने के लिए हम तब बात करेंगे जब रिलीज के ताइम पर आए